दोस्तों ओरिजिनल क्लिप को देखो
पास कोई जो आए, ला
और अब इसी का cartoon वर्जन देखो।
पास कोई जो आ, पास कोई जो आ।
और ये मैंने किया सिर्फ एक क्लिक से, वो भी अपने मोबाइल फोन से। यहाँ पर अब देखो, ये मैंने ओरिजिनल क्लिप यहाँ पर अपलोड किया एंड इसने मुझे ये देखिए यहाँ पर cartoon बना के इस क्लिप को दे भी दिया। अब दोस्तों ये क्यों इंपॉर्टेंट है, ये आपके लिए क्या काम में आ सकता है। दोस्तों ये जो चीज है ये यूट्यूब पर या अभी पूरे दुनिया में बिल्कुल नया है, जो किसी भी वीडियो को, खासकर मूवी क्लिप्स को cartoon बना के दे रहा है। अब यहाँ पर दोस्तों क्या होगा, यहां पर आपका क्या प्रॉफिट है। देखिए यहां पर अगर आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोग मूवी क्लिप अपलोड करके अर्निंग करते हैं, लेकिन वो आप करने जाते हो तो आपको आ जाता है copyright स्ट्राइक, copyright क्लेम, बहुत कुछ। लेकिन अब अगर आप इसी चीज को, क्योंकि देखने में अच्छा लग रहा है, अगर cartoon एक नया कॉन्सेप्ट है कि मूवीज को आप cartoon बना के सबको दिखा रहे हो, तो ये कॉन्सेप्ट भी नया है, दूसरा चीज देखने में भी अच्छा लग रहा है। तो यहां पर दोस्तों अगर आप इस चीज को करते हो तो यहां पर आपके जो चैनल है वो बहुत ही स्पीड से ग्रो होने वाला है यूट्यूब पर या फेसबुक पर, क्योंकि अभी ये चीज आप पूरे यूट्यूब में देख लो, जिस दिन ये वीडियो अपलोड हो रहा है पूरे यूट्यूब में कोई नहीं कर रहा। तो अगर आप आज से इस चीज को शुरू करते हो, आप बनोगे दोस्तों फर्स्ट मूवर, यानी कि सबसे पहले शुरू करने वालों में से आप एक होगे। लेकिन धीरे-धीरे जब ये चीज सबको पता चल जाएगा, बहुत सारे यूट्यूबर्स इसके बारे में वीडियो बनाएंगे, तब कंपटीशन बहुत बढ़ जाएगा। तो अगर आप आज इस वीडियो को देख रहे हो या इस वीडियो के अपलोड होने के सात दिन दस दिन के अंदर इस वीडियो को या एक महीने के अंदर भी इस वीडियो को देख रहे हो, तो काम करना अभी से स्टार्ट कर दो, क्योंकि बहुत चांसेस हैं कि इस पर अभी तक आपका कंपटीशन नहीं बना। लेकिन जैसे धीरे-धीरे बहुत सारे यूट्यूबर्स इसके बारे में वीडियोस बनाने लग जाएंगे, तब दोस्तों इसमें कंपटीशन आ जाएगा। तो अगर आप ये सोचते हो कि भाई जब कंपटीशन आ जाएगा तब हम क्या करेंगे, देखो अगर आप अभी से इस पे काम करते हो तो जब आपके पास कंपटीशन आएगा, ये चैनल इतना स्पीड से बूस्ट होगा कि सिर्फ एक दो महीने में आप पांच लाख से दस लाख यानी कि एक मिलियन सब्सक्राइबर के करीब पहुंच जाओगे। तो जब आज से दो महीने या तीन महीने बाद बहुत सारे लोग इस काम को करेंगे, तब आपके पास ऑलरेडी एक मिलियन के ज्यादा ही होगा, कम नहीं होगा, लेकिन फिर भी मानते हैं एक मिलियन के आसपास आपका सब्सक्राइबर बेस होगा। तो जब आप कोई वीडियो अपलोड करोगे एंड जब वो नया बंदा कोई वीडियो अपलोड करेगा, तो जाहिर सी बात है कि आपको वहां पर कंपटीशन फेस करने की जरूरत बिल्कुल नहीं पड़ेगी, क्योंकि आपके चैनल पर एक्टिव ऑडियंस होंगे, क्योंकि आपका चैनल ऑलरेडी एक लेवल पे है, इस कंटेंट के ऑडियंस आपके पास है। तो आप दोस्तों बहुत ही स्पीड से ग्रो कर सकते हो। ये चीज यूट्यूब के ऊपर कोई नहीं कर रहा। तो अगर ये वीडियो आपके पास आया है एंड आप इसको देख रहे हो तो इस पे काम जरूर करना। आने वाले टाइम पे लाखों में दोस्तों इसमें अर्निंग है एंड इस कंटेंट का कैपेसिटी बहुत ज्यादा है। एंड अभी जिस एआई का यूज हम करेंगे ये नॉर्मल वीडियो को एआई या cartoon video में convert करने के लिए, ये जो दोस्तों है ये हम एक एआई का यूज करने वाले हैं जो भी अभी के टाइम पे फ्री है। एंड आपको एक चीज पता है कि कोई भी नया एआई आता है पहले तीन चार महीने फ्री रहता है, उसके बाद जैसे जैसे वो पॉपुलर होने लग जाता है, यूट्यूबर्स उसके बारे में वीडियो बनाने लग जाते हैं, तब जाके वो पेड हो जाता है, यानी कि उसको यूज करने के लिए आपको पैसे देने पड़ेंगे। तो अगर आज से तीन चार महीने बाद ये एआई भी पेड हो गया, इसको यूज करने के लिए भी पैसे लगने लगे, तो भी आपके पास बहुत सारा पैसा होगा कंपेयर अगर उनसे करोगे जो आज मतलब उस दिन उस चैनल को शुरू करेंगे। एंड अगर आप महीने के लाख दो लाख रुपए कमा रहे हो तो अगर कोई कंपनी आपसे हजार रुपए पांच सौ रुपए चार्ज कर रहा है उस चीज के लिए तो उसमें बुराई क्या है? वो भी पैसे के लिए कर रहे हैं, आप भी पैसे के लिए कर रहे हो, तो बुराई उसमें भी नहीं है। तो अगर आने वाले टाइम पे ये लोग चार्ज भी करें तो वो देने का पैसा भी आपके पास बहुत सारा होगा इस कंटेंट पे अगर आप आज से फ्री में काम करना स्टार्ट करते हो। तो देखो सबसे पहले इस तरह की चीजों के लिए आपको क्या करना होगा। सबसे पहले दोस्तों आपको चाहिए होगा एक अच्छा सा फिल्म जो आप यहां पर मतलब जिसके ऑडियंस बहुत हैं, जिसको देखने लायक लोग बहुत हैं। फॉर एग्जाम्पल मैंने यहां पर दोस्तों सर्च किया है कल हो ना हो बेस्ट सीन, यहां पर ये देखिए कल हो ना हो मूवी एक बहुत पॉपुलर मूवी आप सबने देखा होगा। तो जो ये है इसका बेस्ट सीन ये देखिए यहां पर तीन साल पहले अपलोड किया गया था, जिस पर 1.2 मिलियन व्यूज है, दो मिनट सोलह सेकंड का दोस्तों ये वीडियो है। अब दोस्तों यही चीज आप कर सकते हो cartoon में। एंड जाहिर सी बात है जब आप cartoon में करोगे तो कॉपीराइट क्लेम स्ट्राइक कुछ भी नहीं आने वाला, सिर्फ पैसा आने वाला है दोस्तों, क्योंकि एक तो इनका जो सिस्टम है वो उसे जज नहीं कर पाएगा। एंड दूसरा दोस्तों आपको शायद पता होगा अगर आप न्यूज वगैरह देखते हो तो यूएसए में एक लॉ बना है कि अगर कोई भी चीज ये आई जनरेट करता है तो उस पर किसी का कॉपीराइट नहीं है। तो आपका जो यहां पर चीज है मतलब आपका जो यहां पर क्लिप है वो तो एआई ने जनरेट किया है, मतलब उस पर किसी का कॉपीराइट नहीं है। चाहे अगर ओरिजिनल कंपनी वालों को अगर आप भेजोगे भी ना, भाई देख तेरा वीडियो मैंने एआई बनाया, cartoon बनाया, जो करना है कर ले, वो लिटरली कुछ नहीं कर पाएंगे, क्योंकि उस पर अभी तक जो लॉ है उस पर किसी का कॉपीराइट नहीं है। तो चाहे आप उनको टी सीरीज के ओनर को अगर आप भेजोगे कि देख भाई तेरा ये वीडियो था एंड इसको मैंने cartoon में convert कर दिया एआई से, जो करना है कर ले, वो कुछ नहीं कर पाएंगे क्योंकि वो लॉ रूल्स के अगेंस्ट नहीं जा सकते, यूट्यूब तो जाएगा ही नहीं। तो इससे आप एकदम गारंटेड रह लो कि अगर आप एआई जनरेटेड कंटेंट बना रहे हो तो एक तो उनको पता नहीं चलेगा, दूसरा चीज पता चल भी गया तो भी आपको कोई प्रॉब्लम दोस्तों नहीं आने वाला। तो काफी कमाल का चीज है ये, ये चीज याद रखना। तो दोस्तों यहां पर आप देख सकते हो कल हो ना हो के बारे में मैंने ये चीज बनाया हुआ है, ठीक है। अब दोस्तों मतलब मैंने सर्च किया हुआ है। अब अगर मैं यहां पर कोई गाना सर्च करता हूं, जैसे अगेन फॉर एग्जाम्पल हर घड़ी बदल रही है रूप जिंदगी, ये गाना भी सबने सुना है, तो इस गाने को मैं चलिए एआई में convert करता हूं। स्टार्टिंग में मैंने आपको यही गाना सुनाया था। अब दोस्तों मैंने नहीं सुनाया था, मैंने प्ले किया था, सुनाया इन्होंने ही था। तो यहाँ पर दोस्तों अगर मैं यहाँ पर इसको डाउनलोड करता हूँ, डाउनलोड कैसे करोगे वो दोस्तों YouTube के ऊपर नहीं बता सकता, मैं बहुत बार बोल चुका हूँ कि YouTube के ऊपर मैं ये नहीं बता सकता कि आप YouTube से वीडियो कैसे डाउनलोड करोगे। उसके लिए Instagram में आओ, बहुत दिन पहले एक वीडियो अपलोड किया था, उसको जाके ढूंढ के देख लो, ठीक है, या फिर आप सर्च भी कर सकते हो गूगल में तो मिल जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों मैं, मैं इस गाने को डाउनलोड करूंगा। ये देखिए दोस्तों गाना जो है वो डाउनलोड हो चुका है, यहाँ पर आप देख सकते हो गाना प्ले हो रहा है, ठीक है। तो अब डाउनलोड होने के बाद मैं इस गाने को एडिट करूंगा, क्योंकि फुल गाना तो मैं यहां पर दूंगा नहीं। तो आप जो सीन डाउनलोड करोगे, मान लिया कोई मूवी आपने डाउनलोड किया जो दो घंटे का है, अब क्या आप दो घंटे का मूवी एक साथ अपलोड कर दोगे? नहीं, ये नहीं होगा। एआई बहुत टाइम ले लेगा उसको कन्वर्ट करने में, तो हम इतना नहीं कर सकते। हम 10 सेकेंड, 15 सेकेंड, 20 सेकेंड का क्लिप बनाएंगे। अब आप बोलोगे भाई 20 सेकेंड में क्या एंगेजमेंट आएगा? नहीं, आप एक काम कर सकते हो, आप एक मिनट का, दो मिनट का कर सकते हो। दो मिनट का फॉर एग्जाम्पल आपने किया तो दो मिनट करके आपने पांच क्लिप्स कन्वर्ट किए तो दस मिनट का आपका हो गया क्लिप। दस मिनट उन सबको मिलाओ एंड अपलोड कर दो यूट्यूब में, कोई इशू नहीं होगा। तो अभी दोस्तों ये जो गाना है इसको हम शॉर्ट करेंगे। इसके लिए दोस्तों हम आए हैं काइनमास्टर में। यहां पर क्रिएट न्यू पे अगर आप क्लिक करोगे तो आपके पास जो ऑप्शंस आएंगे उसमें से sixteen is to nine select करके क्रिएट पे क्लिक करना है। और फिर ये देखिए ओरिजिनल जो गाना है वो आ चुका है। तो यहां पर अब हमें बेस्ट जो हमारा है, मतलब जिसको हम चाहते हैं कि हम इस क्लिप को cartoon में convert करेंगे, तो मैं उस पोजीशन को, उस पोर्शन को ले लूंगा। तो यहां पर आप सिंपल से फॉर एग्जांपल मैं अगर इस सीन को लेता हूं तो देखिए यहां पर ये वाला सीन है जो मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाया था। अब यहां पर मैं क्या करूंगा, यहां सबसे पहले तो इस पे टैप करूंगा एंड उसके बाद एकदम ऊपर आप देख सकते हो ट्रिम स्प्लिट जो है इस पे क्लिक करूंगा, ट्रिम टू लेफ्ट कर दूंगा। ये लेफ्ट तक मेरा जो है कट हो गया। अब मैं यहां पर इधर आऊंगा, जितना बड़ा मुझे क्लिप रखना है, फॉर एग्जाम्पल मैं पांच सेकंड के आसपास रखता हूं एंड यहां पर रख के मैं फिर से देखिए ट्रिम राइट है, मैं ट्रिम राइट करके इसको हटा दूंगा। अब मैंने पांच सेकंड क्यों रखा, क्योंकि जैसा मैंने आपको बोला था कि जितना बड़ा मेरा क्लिप होगा उतना टाइम लगेगा एआई को उसे नॉर्मल से cartoon में या एनिमेशन में convert करने के लिए। सो, उतना टाइम अगर मैं दूंगा तो आपका भी टाइम बर्बाद होगा, मेरा भी बर्बाद होगा, क्योंकि मुझे यहां पर मेन सिखाना है आपको। सो, ये मैंने कर लिया। अब मुझे यहां पर कोई इफेक्ट वगैरह देने की जरूरत नहीं है। सिंपल इसको एक्सपोर्ट करो, यहां पर एक्सपोर्ट का साइन है, एक्सपोर्ट करो, सेव this video कर लो एंड उसके बाद हम इसको अपलोड करेंगे अपने एआई में। अब एआई कौन सा है वो देखिए। हम दोस्तों आएंगे गूगल में एंड गूगल में आकर मैं सर्च करूंगा डोमो एआई, स्पेलिंग देख लीजिए, आपको यही सर्च करना है एंड उसके बाद आपको सबसे पहले इनका ऑफिशियल वेबसाइट मिल जाएगा,
दबा दिया, आगे बोलो।
नहीं दबाना था।
हाँ?
इस पे क्लिक नहीं करना है। थोड़ा सा नीचे आओगे तो यहां पर आपको देखने को मिलेगा इनका डिस्कॉर्ड सर्वर। ये देखिए यहां पर आप देख सकते हो जो लिंक आपको मिलेगा वो है Discord dot com invite demo A, Domo A I. तो यहां पर आपको इस पे क्लिक करना है एंड ये आपका डिस्कॉर्ड पे ओपन हो जाएगा, जैसे अभी मेरा हो रखा है। अब दोस्तों डिस्कॉर्ड में ओपन होने का मतलब है आप ऐसे ही ओपन नहीं कर सकते। आपको डिस्कॉर्ड में अगर आपका अभी तक अकाउंट नहीं है तो अकाउंट बनाना होगा, गूगल से बना सकते हो, गूगल ईमेल कनेक्ट कर सकते हो, फेसबुक से भी शायद बनता है, एंड यहाँ पर आप नॉर्मल ईमेल देके भी बना सकते हो। एंड उसके बाद आप डिस्कॉर्ड में एंटर कर जाओगे। इसके बाद इनका जो रूल है डोमो एआई का कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, आपको वो भी एक्सेप्ट करना है, इजीली हो जाएगा। तो वो मैं दिखा के टाइम वेस्ट नहीं करता हूं। तो देखिए यहां पर ये जो है आप देख सकते हो बहुत सारे लोग ऐसा बना रहे हैं। देखिए इस भाई ने कुछ अपलोड किया, इसको ये cartoon में convert कर दिया है, ठीक है। यहां पर आप देख सकते हो इन्होंने कोई वीडियो अपलोड किया, इसको ये cartoon में convert कर दिया है। देखिए किसी ने एक गाड़ी अपलोड किया, इसको भी cartoon में convert कर दिया गया है। वैसे convert केस में करना है, टू में करना है, थ्री में करना है, वो भी यहां से आप दोस्तों कर सकते हो, ठीक है। सब तरह का ऑप्शन है। तो सबसे पहले हमें यहां पर convert करने के लिए अपना वीडियो अपलोड करना होगा। इसके लिए देखिए यहां पर, अच्छा इसके लिए एक और चीज देखिए, यहां पर ये जो है कुछ रूम्स हैं, जैसे जनरेट वन, जनरेट टू, जनरेट थ्री। मैं आपको थोड़ा जूम करके दिखा देता हूं। वैसे ये काम कंप्यूटर में इजीली होगा क्योंकि बहुत सी चीजें विजिबल होंगी, बड़ा बड़ा स्क्रीन होगा, देखने में अच्छा लगेगा, और यहाँ पर छोटा छोटा लगेगा, लेकिन फिर भी हम काम कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने जूम किया इस पे, तो देखिए यहाँ पर जो रूम्स हैं इसमें हमें आना है। सबसे पहले जनरेट वन जो है, मैं इसी पे हूं तो इसी पे काम कर लेते हैं। इसको जूम आउट किया, एकदम नीचे के साइड आप देख सकते हो मैसेज में यहां पर मुझे टैप करना है। टैप करने के बाद ये पोर्शन ओपन होके आ चुका है, मतलब मेरा कीबोर्ड आ चुका है। अब मैं यहां पर इसमें जाऊंगा एंड ये जो स्लैश है इस पे क्लिक करूंगा, ठीक है। अब यहां पर आपके बाद, इसके बाद आपको लिखना है V I D E O, video लिखोगे। एंड उसके बाद दोस्तों हम यहां पर ये जो हमारा कीबोर्ड है इसको नीचे कर देंगे, ठीक है। एंटर प्रेस नहीं करेंगे, इस कीबोर्ड को नीचे कर देंगे। तो जो हमारा ड्रॉप डाउन का यहां पर आइकन आपको दिख रहा हो, तो यहां पर मैं क्लिक करूंगा एंड ये हट जाएगा। अब देखिए मेरे पास आ चुका है वीडियो प्रॉम्प्ट, ठीक है। तो मैं अब इस वीडियो में क्लिक कर दूंगा एंड जैसे ही क्लिक कर दूंगा देखिए मेरे पास एक ऑप्शन आ चुका है वीडियो अपलोड करने का। ये देखिए ड्रैग एंड ड्रॉप और क्लिक टू अपलोड फाइल। तो अब मैं इस पे क्लिक करूंगा। अब इसके बाद तीन ऑप्शन है, कैमरा है, दूसरा कैमरा है एंड फाइल्स है। तो मैं फाइल्स में जाऊंगा और अब फाइल्स में जितने भी वीडियोस मेरे हैं वो आ चुका है। उसमें से जो मैंने काइनमास्टर से किया उसको दोस्तों यहां पर सिलेक्ट करके इंपोर्ट कर लूंगा, ठीक है। अब ये आ चुका है। अब इसके बाद आप एक चीज देखिए, थोड़ा सा इधर को जूम करते हैं, यहां पर एक तो मेरा फाइल का नाम है, ये देखिए यहां पर मेरे फाइल का नाम आ रहा है। एंड इसके बाद दोस्तों यहां पर लिखा हुआ है प्रॉम्प्ट, यानी कि ये लोग क्या कर रहे हैं ये मुझे एक्सप्लेन करना है। तो मैं सिंपल अगर प्रॉम्प्ट में क्लिक करूंगा, ये देखिए प्रॉम्प्ट आ रहा है। अब यहां पर मुझे लिखना होगा इसके बारे में कुछ, जैसे मैं यहां पर टू पीपल डांसिंग लिख देता हूं, तो मैंने यहां पर लिख दिया टू पीपल डांसिंग। अब आप यहां पर और भी चीजें ऐड कर सकते हो, जैसे with moon in the background, ऐसी बहुत सी चीजें आप दोस्तों ऐड कर सकते हो। एंड इसके बाद आपको प्रेस कर देना है एंटर। एंटर प्रेस जैसे ही करोगे, ये देखिए हमारे पास अब ऑप्शन आ चुका है। वो ऑप्शन क्या है, वो ये देखिए यहां पर जो चीजें हैं दोस्तों ये है। सबसे पहले आप देख सकते हो फ्लैट कलर एनाइम स्टाइल, इस पर अगर आप क्लिक करोगे तो आपको बहुत सारी और ऑप्शन देखने को मिलेगा। जैसे ये देखिए यहां पर जापानीज एनाइम स्टाइल है, लाइव स्टाइल है, चाइनीज लिंक है, थ्री डी cartoon स्टाइल है, कॉमिक स्टाइल है, तो आप कुछ भी कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल मैंने जब आपको पहले दिखाया था तब मैंने वहां पर जो दिया हुआ है we one मैंने उसी को किया था, ठीक है। तो आप उसको भी कर सकते हो या कुछ और को भी कर सकते हो। अब इसके बाद जैसे मैंने यहाँ पर देखिए थ्री डी सिलेक्ट किया, लेकिन यहाँ पर ये होने में बहुत टाइम लगता है, वो कितना लगता है मैं बोल दूंगा आपको। यहाँ पर देखिए ये इसके बाद यहाँ पर भी कुछ चीजें हैं जिनको मैंने छेड़छाड़ नहीं किया था, आप चाहो तो ट्राई करके देख सकते हो कौन सा चीज क्या है, लेकिन मैंने कुछ चेंज इस पे नहीं किया था, मैंने जस्ट ऐसे ही स्टार्ट पे दोस्तों क्लिक कर दिया था। ये देखिए यहां पर स्टार्ट है, आप स्टार्ट पे जैसे ही क्लिक कर दोगे ये प्रोसेसिंग होना प्रोसेसिंग होना स्टार्ट हो जाएगा। अब देखिए यहां पर बहुत सारे वीडियोस हैं तो आपका वीडियो खो सकता है, ठीक है, कि आपने कौन सा किया, तो ऊपर नीचे करके चेक कर लेना कि आपका वीडियो कहां पर है। जैसे देखिए मेरा यहां पर है, मेरा कलर आप देख सकते हो थोड़ा सा डिफरेंस है, ठीक है, यहां पर ये बाकी के कलर जो है और मेरा ये जो कलर है ये वाला, ये डिफरेंस है, तो मुझे इजिली मिल गया। तो अगर आपको नहीं मिलता थोड़ा सा ढूंढ लेना कि आपका वाला वीडियो कहां गया। अब दोस्तों ये जनरेट हो रहा है, तो मैंने जो पांच सेकंड का क्लिप पहले जनरेट किया था तो उसके लिए मुझे तकरीबन तीन चार या पांच मिनट लग चुके थे। तो जैसा आपका लंबा क्लिप होगा वैसा आपको टाइम यहां पर लगेगा। अब मेरा थ्री डी बन चुका है, थ्री डी कैसा लग रहा है वो देखिए।
पास कोई जो आ।
अब इसके बाद हमें एंड में एडिटिंग करना है। मैं आया हूं काइनमास्टर में एंड फॉर एग्जांपल अगर आपके चार पांच क्लिप्स हैं तो आप उनको एक साथ सिर्फ जोड़ के एक्सपोर्ट कर दोगे और कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। सिंपल मीडिया में जाओ एंड यहां पर आप देख सकते हो, मान लेते हैं कि ये हमारा चार अलग अलग क्लिप हैं, लेकिन एक चीज देख सकते हो यहां पर दोस्तों डोमो एआई का एक लोगो आ रहा है, तो इसको हम कैसे हटाएंगे ये आप सबको पता है, लेकिन फिर भी मैं दिखा देता हूं। यहां पर क्लिक करेंगे, वैसे इसके ऊपर अपना एक लोगो लगा सकते हो। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यहां पर लिख दूं Arin Smart Tips तो ये हट जाएगा, कोई इश्यू नहीं है। या फिर आप पैन एंड जूम करके भी इसको दोस्तों इस तरह से कर देना तो ये हट जाएगा। तो बड़ा सिंपल है, इजी है इस तरह की चीजों को, मतलब आप तो इसमें एक्सपर्ट हो, आपको पता ही है कैसे ये सब काम करते हैं। तो I hope दोस्तों आपने कुछ नया सीखा जो आने वाले टाइम पे आपका जरूर हेल्प में आएगा, काम में आएगा। इसके रिगार्डिंग अगर काम करना है तो इसके रिगार्डिंग चैनल बनाओ, काफी जल्दी ग्रो होने के दोस्तों चांसेस हैं। सो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को प्रेस कर देना। इस वीडियो में इतना ही, आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में।
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life.